हमारे बताए के अनुसार कर ले तो ऐसी संसार में अभी तक कोई भी समस्या उत्पन्न नहीं हुई जिसका समाधान ना हो जाए, जिसका समाधान ना हो जाए।
हर समस्या का।
कोई जटिल से जटिल समस्या एक वर्ष में समाधान हो ही जाएगा, और जिसमें आपका अधिकार है। मैं वो उपासनाएं या वो साधनाएं आपके चैनल माध्यम से बताया करता हूं जिसमें सबका अधिकार हो। इनको लेकर एक एक नाम से शंकर जी को 108 लुटिया जल बेल की जड़ में चढ़ाए, बेलपत्र के वृक्ष की जड़ में चढ़ाए, ना हो तो शिवलिंग पर चढ़ाए।
जड़ में चढ़ा, शिवलिंग पे भी चढ़ा सकते हैं।
या मुस्लिम ईसाई हैं तो सबके लिए एक पूजा एक कार्य नहीं होता। एक मेडिकल हॉल में बहुत सारी औषधियाँ होती हैं, सब एक रोगी के लिए नहीं होती, अलग-अलग होती हैं।
नमस्कार दोस्तों, जनता की आवाज़ में आप सभी का स्वागत है। मैं कन्हैया शर्मा वृंदावन की यात्रा में आपको दिव्य तपस्वी त्यागी संतों के दर्शन करवा रहा हूं और साथ ही साथ आपके जो गृहस्थी जीवन से जुड़े हुए माताओं के भाइयों के सवाल लेता हूं। और पिछली बार जैसे कि आपने इन जैसे आपको वृंदावन के बहुत सारे संतों के दर्शन करवाए, लेकिन श्री उमा शक्ति पीठ के जो मैंने वहाँ के महंत जी से आपको दर्शन करवाए, उनके आपके सवाल लिए, सभी ने कहा उनका एड्रेस बता दीजिए। एड्रेस मैंने पिछले वीडियो में बताया, लेकिन आपने शायद तक वीडियो के अंत तक नहीं देखा होगा, जिनको नहीं पता है आज मैं स्टार्ट में बता देता हूं, जिससे आप ये सवाल ना करें। याद रखना, वृंदावन की परिक्रमा मार्ग पे आता है श्री उमा पीठ शक्तिपीठ, उमा शक्तिपीठ परिक्रमा मार्ग पर। जिन्होंने कहा नंबर दे दीजिए, इतना आपको शॉर्टकट रास्ता जानना चाहते हो कि आपको सीधे घर बैठे ही आराम मिल जाए। पहली बात तो नंबर गुरुजी संतों द्वारा मिलते नहीं है, और जिनके पास छोटा सा फ़ोन होता भी है वो नंबर देते नहीं कि उनकी भक्ति में, उनके जो नित्य कर्म में आप बाधा बन जाते हो। हालांकि मैं भी आपको बता दूं, कॉल नहीं कर सकता, मैं वृंदावन वापस आया हूं, मैं कॉल करके नहीं आ पाया हूं, क्योंकि हमें पता है इनकी भक्ति में बाधा ना बने। और अगर आप इनसे व्यक्तिगत मिलना चाहते हो तो एड्रेस मैंने दे दिया। आज मैं आपके कुछ सवाल लेता हूं, उससे पहले इनसे आशीर्वाद लेते हैं, फिर आज की सत्संग शुरू करते हैं। पहले तो गुरुजी मेरी तरफ से, मेरे देखने वाले सभी दर्शकों की तरफ से आपके चरणों में दंडवत प्रणाम करता हूं।
जय जय नारायण, शुभकामनाएं।
गुरुजी, जैसे कि पिछली बार आपने तंत्र बाधा का टोट का एक रास्ता बताया, बहुत जनों को तीर्थधारी का हमें बताया था, लेकिन आज मैं आपके कुछ भक्तों के सवाल हैं जो आपके गुरु मान चुके हैं हृदय से। उन्होंने कहा है हम तो इनको ही गुरु मान चुके हैं, अब इनके माध्यम से हमारा नैया पार लगवाइए। तो सबसे पहले हम सवाल लेते हैं, माला राम जी का है कि गुरुजी को प्रणाम, दंडवत प्रणाम कर रहा हूँ। गुरुजी, मैं बार बार बीमार पड़ जाता हूँ और जीवन में कोई उपचार नहीं कर लिया फिर भी उसका हल नहीं होता बीमारी का, और डॉक्टरों के पास जाता है, एक बार तैयार हो जाता हूँ, वापस वो बीमारी आ जाती है। और कभी-कभी तो ऐसे भी हैं जो बीमारी की उत्तर भी नहीं मिलता कोई। तो उनको मार्गदर्शन कीजिए, कौन सी आराधना करनी है, कौन सी साधना करनी है, कौन सी पूजा करनी है।
कभी-कभी ऐसा देखा जाता है कि शरीर में व्याधि होती है, व्यक्ति को पता लगता है हमारे शरीर में रोग है, बाहर को देखने वालों को पता नहीं लगता।
सत्य,
शरीर को देखने से भी रुग्ण शरीर नहीं लगता, लेकिन जो व्यक्ति पीड़ित है उसे पीड़ा महसूस होती है। औषधालयों में जाते हैं, चिकित्सालयों के पास जाते हैं, बड़े-बड़े चिकित्सकों के पास जाते हैं। आजकल चिकित्सक लोग जांच लिख देते हैं
सत्य
और जांच में चिकित्सकों की बहुत बड़ी कमीशन होती है। जांच भी वो कब पॉजिटिव लिख देंगे, कब निगेटिव लिख देंगे, कोई पता नहीं, जांच का कोई विश्वास नहीं होता, लेकिन मजबूरी है, कराना है।
कराना पड़ेगा,
आयुर्वेद के वैद्य अब कम मिलते हैं, मिलते नहीं हैं। एलोपैथ वाला तो जांच चेकिंग लिखेगा लिखेगा। ऐसी स्थिति में चेकिंग भी कराते हैं, रिपोर्ट निगेटिव आती है। वैद्य लोग देखते हैं, जो चिकित्सक देखते हैं, वो कोई न कोई दवा लिख देते हैं। रिपोर्ट निगेटिव है, फिर दवा किस चीज़ की, क्यों लिखी गई? जब आपको रोग का पता नहीं लगा, आपने टेबलेट लिख लिए, खड़िया की टेबलेट, व्यक्ति खाता है, उसे रोग तो कोई लाभ तो होना नहीं, ना कोई नुकसान होता है, या कभी-कभी साइड इफेक्ट हो जाते हैं उनके। ऐसी स्थिति में ये देखना चाहिए, या तो वो वैद्य चिकित्सक सही नहीं है, या वो दवा सही नहीं है, या हमने दवा के संग अनुपान भेद पथ्य नहीं किया। एक बात, पहली बात। दूसरी बात ये होती है, हमने पथ्य भी किया, वैद्य भी बहुत अच्छा योग्य है, रिपोर्टें भी सही है, लेकिन रोग दूर नहीं हो रहा, कुछ दवा फिर उठा, दवा फिर उठा।
नहीं हो रहा।
ये समस्या जब हो तो ये मानना चाहिए यहाँ पर ग्रहों की समस्या है,
रोग की समस्या,
ये कोई न कोई दैविक समस्या है,
दैविक समस्या है।
इसमें दैव द्वारा पीड़ित है। अब दैविक समस्या के लिए दैविक उपाय करना पड़ेगा, वो चिकित्सा से दूर नहीं होगी।
तो रोग के लिए कौन से दैविक उपचार सही है
और उसमें कई हैं, अलग-अलग हैं।
बताइए?
साधारणतया पितृदोष आता है, उसके लिए गंगा स्नान, श्राद्ध, तर्पण इत्यादि बताए जाते हैं।
पितृदोष, अच्छा, पहला
गया, श्राद्ध, तर्पण, घर में बीमारी नहीं निकल रही है तो श्राद्ध करना चाहिए, नारायण बलि करना चाहिए, त्रिपिंडी श्राद्ध करना चाहिए, गया श्राद्ध करना चाहिए, इत्यादि इत्यादि। दूसरी बात आती है उसमें, इनके उपरांत गंगा आदि के स्नान करके फिर भगवती दुर्गा का आराधन करना चाहिए या सांब सदाशिव का करना चाहिए। तीसरी कोई भी उपासना इसमें काम करने वाली नहीं है।
दो ही उपास।
केवल सांब सदाशिव की उपासना ही काम करेगी और कोई भी उपासना काम नहीं करेगी। कहने वाले कह देंगे तू राम राम कर ले, तू कृष्ण कृष्ण कर ले, तू ये कर ले, भैरव बाबा को अनार चढ़ा दे, नींबू चढ़ा दे, ये बहुत बातें कहेंगे कि तू गंडा बांध ले, ये कर ले, ये सब ढोंग होगा, ढोंग होगा। तत्काल साइकोलॉजिकल लाभ महसूस होगा, लाभ नहीं होगा लेकिन मानसिक लाभ महसूस होगा।
जैसे कि अभी आपने दुर्गा को महादेव का बताया था, उसका पूरी विधि बता दीजिए कि बाद में उनको भ्रमित ना हो। पूरी विधि बता दीजिए किस दिन करना चाहिए, कौन सा दिन होना चाहिए, किस प्रकार।
दिन नहीं दैनिक करना चाहिए और शुक्रवार मंगलवार ये उपासना के लिए विशेष दिन बताए गए हैं।
दैनिक।
भगवती के सांब सदाशिव के लिए ये उपासना शुक्रवार उत्तम और मंगलवार दूसरा नंबर पर। तो ऐसी स्थिति में सबसे सरल उपाय, सरल से सरल उपाय, दुर्गा की उपासना सभी नहीं कर सकते। बताई जाएगी कि आप दुर्गा सप्तशती का पाठ करो, जैसे मैं अभी कह रहा था, संपुटित पाठ करो, चार घंटे लगेंगे। अब सब तो संस्कृत पढ़े हुए नहीं है, नहीं कर पाएंगे। फिर कुछ ऐसे नियम हैं कि कौन करे कौन ना करे, अधिकार भेद है।
हाँ, अधिकार भी है इनमें,
अगर अधिकार से अगर अनाधिकारी कोई भी कार्य करेगा तो विपरीत फल मिलेगा। कोई कहेगा मैं क्यों नहीं कर सकता हूं,
तर्क होता है,
एक एक कुतर्क हो रहा है कि मैं क्यों नहीं कर सकता हूं। यदि ऐसा हो तो अनधिकारी के पास जाएगा तो उसको विपरीत मिलेगा, कहेंगे हमने ये भी किया अब हमको तो उल्टा पड़ गया, ये पड़ गया, वो तो पड़ेगा पड़ेगा। तो किसी महापुरुष के मार्गदर्शन में, किसी महापुरुष के मार्गदर्शन में उसे विधिवत अधिकार क्या, जैसे अभी किसी स्त्री का प्रश्न आया हमारे पास कि गुरुजी जब यशोदा माँ भगवान कृष्ण को सारा उनकी सेवा करती थी तो क्या यमसी से नहीं, मासिक धर्म से नहीं होती थी? तो क्या मासिक धर्म वाली स्त्री पूजा नहीं कर सकती? अब क्या उसे बताएं भाई कि तुम तो न तो तुम यशोदा माई हो, न तुम्हारा बच्चा कृष्ण है, है ना, ना तुम वो तो। और भगवान को अपनी बातें, भगवान को भूख लगती है लेकिन कैसी भूख, प्यास लगती कैसी भूख। यहाँ पे आता है कि साधारण उपासना और जिसमें आपका अधिकार है। मैं वो उपासनाएं या वो साधनाएं आपके चैनल माध्यम से बताया करता हूं जिसमें सबका अधिकार हो।
सबका अधिकार
विशेष अधिकार वाले को तो हमारे पास आना पड़ेगा पूछने के लिए कि हम इसके अतिरिक्त क्या करें। हम ब्राह्मण हैं, क्षत्रिय हैं, वैश्य हैं, हम स्त्री हैं, हम स्त्रियों में अविवाहित हैं, विवाहित हैं, या इस प्रकार की स्त्री हैं, उनके लिए अलग अलग साधना है। ब्राह्मण स्त्री है, क्षत्रिय स्त्री है, वैश्य स्त्री है, शूद्र स्त्री है, अंत्यज स्त्री है, म्लेच्छ स्त्री है, यानी मुस्लिम ईसाई स्त्री है या मुस्लिम ईसाई हैं, तो सबके लिए एक पूजा एक कार्य नहीं होता। एक मेडिकल हॉल में बहुत सारी औषधियाँ होती हैं, सब एक रोगी के लिए नहीं होती, अलग अलग होती हैं।
सत्य है, सत्य।
सब एक के लिए नहीं भरी हुई होती। तो मैं सामान्य उपाय बता रहा हूँ। मैंने पहले बताया भी था, शायद भक्तों ने, आपके दर्शकों ने ध्यान नहीं दिया होगा। मैंने एक चैनल में आपके बताया था, साधारण उपाय है, दुर्गा सप्तशती में दुर्गा द्वात्रिंशत नाम माला है, भगवती के बत्तीस नाम है, बत्तीस नाम।
हाँ,
तो दुर्गा के बत्तीस नाम, उन बत्तीस नामों में मैंने एक एक बीज लगा दिया। काली का बीज लगा दिया। काली के बीज को शूद्र करे, ब्राह्मण करे, क्षत्रिय वैश्य करे, स्त्री करे, शुद्ध स्त्री करे, अशुद्ध स्त्री करे।
अच्छा,
अब आजकल स्त्रियों का स्वभाव होता नहीं नहाती हैं, जाड़ों भर नहाएंगी ही नहीं, वस्त्र भी नहीं बदलती, क्या करोगे?
मेकअप करके पता ही नहीं चलता।
हाँ, वो मे-, उनका मेकअप रहता है बस। तो ऐसी स्थिति में भी साधना हो, नियम में भंग ना हो, तो दुर्गा के बत्तीस नाम और इन बत्तीस नामों को एक सौ आठ बार पाठ रोज करें, यानी लगभग पैंतालीस से पचास मिनट का समय उन्हें निकालना पड़ेगा। एक बार में, दो बार में, तीन बार में, चार बार में, पंद्रह पंद्रह मिनट करके चार बार बैठेंगी तो दिन भर में हो जाएगा एक सौ आठ। एक समय का एक बैठ के ही ना नियम लें, पंद्रह पंद्रह मिनट का ले लें, या एक बार में पचास मिनट पैंतालीस मिनट लगते हैं, वो करें। भगवान शिव के हमने एक सौ आठ नाम अलग शास्त्रों से छाटे हैं, अलग से छाट के निकाल के रखे हैं। और मेरी उस पर प्रतिज्ञा है, चैलेंज है कि एक वर्ष तक हमारे बताए के अनुसार कर ले तो ऐसी संसार में अभी तक कोई भी समस्या उत्पन्न नहीं हुई जिसका समाधान ना हो जाए, जिसका समाधान ना हो जाए।
हर समस्या का।
कोई जटिल से जटिल समस्या एक वर्ष में समाधान हो ही जाएगा। और साधारणतया शाम को सोते समय ग्यारह बार उनका पाठ कर ले। हमारे समझ में बीस मिनट लगेंगे, ज़्यादा है, पंद्रह मिनट ही लगेंगे, ग्यारह मिनट लगेंगे, बीस मिनट लगेंगे उनके ग्यारह पाठ करने में, एक सौ आठ नाम के ग्यारह पाठ करने में।
बीस मिनट में हो जाता है।
और या सोते समय कर ले, चाहे सवेरे उठ के नहा के कर ले, सोते हुए कर ले, उसकी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। अथवा मैंने दूसरी बात बताई थी, बिल्लू का वृक्ष हो, आंवला का वृक्ष हो, पीपल का वृक्ष हो, बरगद का वृक्ष हो, अथवा घर में तुलसी का पौधा हो, पौधे को त्रिकोण बना के बीच में बैठे तीन पौधे रखे, उनका एक त्रिभुज बनाए और बीच में अपने आप बैठे, तीनों के पास दीपक जलाए और जलाने के बाद बैठकर इन दुर्गा के बत्तीस नामों को करे एक सौ आठ बार।
दुर्गा के बत्तीस नामों को
हाँ, और ग्यारह पाठ इन एक सौ आठ नामों का करे महादेव जी के।
महादेव जी। अब जैसे आपने बत्तीस नाम बताए, तो जो बत्तीस नाम है वो कौन से बत्तीस नाम है, फिर ये सस्पेंस ना रह जाए।
दुर्गा द्वात्रिंशल नाम माला एक ही है, अलग अलग नहीं है।
एक ही चलो।
दुर्गा दुर्गार्ति समनी, दुर्गा पद विनिवारिणी, दुर्गमच्छेदनी, दुर्ग साधनी, दुर्गनाशनी, दुर्गतोद्धारणी, दुर्ग निहंत्री, दुर्गमापहा। ये तो इस प्रकार से अगर करे तो उसकी समस्याओं का समाधान। यदि ये वृक्ष मिलते हैं तो बिल्व वृक्ष अगर मिल जाता है तो बिल्व वृक्ष के नीचे बैठकर शंकर जी के एक सौ आठ जो नाम है उन नामों से एक बाल्टी शुद्ध भरें, नहा धो के मांज के, उनमें एक तांबे की, चांदी की, सोने की, मिट्टी की छोटा सा लुटिया बना ले, कुल्लड़ बना ले, और उसे लेकर सफ़ेद धुले हुए तिल ले ले, चावल ले ले समूचे, अच्छा हो हाथ से छिले हुए, नहीं तो समूचे टूटे ना हो, जिन्हें अक्षत कहते हैं, और लकड़ी का घिसा हुआ चंदन, लकड़ी वाला चंदन ओरिजिनल, और तिल, चावल और चंदन, पुष्प, पुष्प और बिल्वपत्र, बिल्वपत्र कम से कम इतनी सामग्री, धूप, धूप इतनी सामग्री कम से कम।
हाँ। हम्म। हाँ। ओरिजिनल उस बिलपत्र। हाँ।
एक रुद्राक्ष की माला पहन लें गले में। शंकर जी की पूजा करने के लिए तीन चीजें बहुत आवश्यक होती हैं, कराने वाला, करने वाला, दोनों के लिए, पंडित के लिए भी। भस्म का त्रिपुंड मस्तक पर लगा होना चाहिए।
अच्छा।
हाँ? आ, बिना भस्म त्रिपुंडेना, बिना रुद्राक्ष मालया, बिना मालूर पत्रेण शिव पूजा वृथा भवेत। वो शंकर जी की पूजा बेकार हो जाती है जिसमें ये तीन चीजें नहीं होती हैं। भस्म त्रिपुंड अपने लगा हो, रुद्राक्ष की माला गले में पड़ी हो, जप भी हो तो रुद्राक्ष की माला से हो, मालूर पत्र माने बिल्लु पत्र, मालूर माने बिल्लु पत्र, हाँ बिल्लु पत्र हो, ये आवश्यक है।
बेलपत्र, बेलपत्र
हमने चार चीजें बताई, धुले हुए तिल, चावल, लकड़ी वाला चंदन, बिल्लु पत्र। इनको लेकर एक एक नाम से शंकर जी को एक सौ आठ लुटिया जल बेल की जड़ में चढ़ाए, बेलपत्र के वृक्ष की जड़ में चढ़ाए, ना हो तो शिवलिंग पर चढ़ाए,
जड़ में चढ़ा, शिवलिंग पे भी चढ़ा सकते हैं।
शिवलिंग पर चढ़ाए, यदि वो मिल जाए तो वो अच्छा, नहीं तो शिवलिंग पर चढ़ाए। चढ़ाने के बाद शंकर जी को वो जो चंदन है उसका लेप करे, पूरे शिवलिंग में लेप करे। लेप करने के बाद शंकर जी के ऊपर लिखे श्रींग, श्रींग ऊपर बिंदी धरे, चंद्र बिंदी ऊपर, चंद्र बिंदी
श्री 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 के ऊपर
जी, चंद्र बिंदी रखे, चंद्र बिंदी रखे उसमें तिल भर दे जी।
चंद्रबिंदी में,
फिर ग्यारह नामों से रुद्राय नमः, रुद्राय नमः, रुद्राय नमः, रुद्राय नमः तिल चढ़ाए। ग्यारह नामों से, इन्हीं नामों से रुद्राय नमः करके चावल चढ़ाए। इन्हीं नामों से ग्यारह बिल्वपत्र चढ़ाए। प्रणाम करे, प्रदक्षिणा करे, परिक्रमा करे, प्रणाम करके हाथ जोड़कर दीपक जला के चलाए। ये काम अगर कुछ दिन करे तो समस्या का समाधान हो ही जाएगा। और दुर्गा के बत्तीस नाम का पाठ करे। जब कभी अष्टमी आ जाए, नवमी आ जाए, सप्तमी आ जाए, चतुर्दशी आ जाए, पूर्णिमा आ जाए, और काश इन दिनों में, इन तिथियों में शुक्रवार आ जाए या मंगलवार आ जाए, उन दिनों में यदि गुलगुले बना लिए जाए, पुआ, ये आंवला के बराबर पुआ, आटा को गुड़ में घोलकर, गेहूं के आटे को गुड़ में घोलकर पुए बनाए जाते हैं छोटे छोटे, गुलगुले बोलते हैं उन्हें, वही भाषा मैंने कहा, पकौड़ी जैसे होते हैं, वो बना लिए जाए पुआ, और उनसे हवन किया जाए दुर्गा के बत्तीस नामों से।
हाँ गुलगुले बोलते हैं, हाँ
दुंग दुर्गा यही नमः, स्वाहा नहीं बोलना चाहिए।
स्वा नहीं बोलना चाहिए,
ये मैंने पहले भी कहा था, आजकल पंडित लोग और लड़कियां भी स्वाहा स्वाहा चिल्लाती हैं।
स्वा बोलते हैं।
अब वो टट्टी करके आई हैं, पेशाब करके आई हैं, बिना हाथ धोए पैर धोए खड़ी हैं, दांतों में उंगली डालती जाती हैं और स्वाहा स्वाहा चिल्लाती, इसका उल्टा फल मिलता है।
स्वा का मतलब क्या महत्व है ये भी बता दीजिए, उनको पता चल जाएगा।
स्वाहा, सुधा, बसटकार, श्रौसट, बौसट, फट, हुम, नमः, इनके एक ही अर्थ होते हैं।
और ये क्यों नहीं बोलना चाहिए
लेकिन लड़कियों को, लड़कियों को, माताओं को, माता बहनों को, बेटियों को और चतुर्थ जाति को केवल नमः शब्द ही बोलना चाहिए, ऐसा शास्त्र कहते हैं।
लड़कियों माताओं को? शास्त्र
अंत में मंत्र भी वो बताए जिसके अंत में नमः लगा है। पहले नमः वाला मंत्र ना बताए, वो हानिकारक है,
आजकल क्या है, ओम नमः शिवाय बोलते हैं, गलत है, गलत।
वो गलत है, गलत गलत है, ऐसा नहीं बोलना चाहिए, नहीं बोलना, शिवाय नमः बोलना चाहिए। शंकर जी के लिए नमस्कार है, हाँ, कहते हैं भाई साहब नमस्ते, शंकर जी के लिए नमस्कार है। विष्णु विष्णवे नमः, विष्णु के लिए नमस्कार है। कृष्णाय नमः, कृष्ण के लिए नमस्कार है। दुर्गायै नमः, दुर्गा भगवती के लिए नमस्कार है। गणेशाय नमः, गणेश जी के लिए नमस्कार है। सूर्याय नमः, सूर्य के लिए नमस्कार है। ये मंत्र ये लाभप्रद है, कलयुग में विशेषकर लाभप्रद है। इस प्रकार से अगर वो करता है तिल लिए धुले हुए तिल, तिलों में मिलाया शहद, मधु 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 मिलाकर हवन किया और अथवा गुलगुले से हवन किया, निश्चित ही लाभ होगा, सौ प्रतिशत लाभ होगा, समस्याओं का समाधान हो जाएगा, मेरा ऐसा पूरा विश्वास है।
मधु से। और बत्तीस नामों का कितनी बार, बत्तीस बारी आहुति देनी है?
जितना ज़्यादा कर सको उसका भी एक सौ आठ पाठों से कर लो, बत्तीस नामों से कर लो, तीन पाठों, आठ पाठों से कर लो, आठ पाठों से कर लो, दस पाठों से कर लो, एक पाठ से कर लो,
जितनी श्रद्धा से जितनी आस्था,
जी जी, जितना हो सकता है वो करना चाहिए। नहीं तो ब्राह्मण बुला के करवाइए, एक कोई ब्राह्मण को बुलाइए, उससे ज़्यादा मिलेगा।
वही फल मिलेगा उनको। अगर ब्राह्मण को बुल-, अच्छा, ब्राह्मण को बुलाएंगे उससे ज़्यादा फल मिलेगा।
हाँ, ब्राह्मण से हवन बैठ के करवाइए विधिवत, उससे ज़्यादा मिलेगा। अपने आप बैठ के हाथ जोड़ के केवल जप करिए, ब्राह्मण से करवाइए।
अच्छा, ये बात उन्होंने कही है गुरुजी ने। अगर आप नहीं कर पाते हो, उच्चारण सही नहीं बोल पाते हो, जुबान से अगर किसी का होता है कि नाम याद नहीं रहता या बोल नहीं पाते, वो अपने नज़दीकी ब्राह्मण को बुला सकता है, पंडित को, विद्वान पंडित को बुलवा सकते हैं। ऐसा पंडित हो जो मतलब सही और सात्विक हो, जो ऐसा पान ना करे लहसुन प्याज का, ऐसा होना चाहिए ना।
ऐसा है, ब्राह्मण योग्य होना चाहिए और चरित्रवान होना चाहिए।
बात सही बात।
मूल बात यह है, कितना भी बड़ा विद्वान है, कितना भी पूजा पाठ करने वाला है, लेकिन दुष्चरित्र है तो ऐसे ही है जैसे कपिला गाय का घी और कोई राख में फेंक रहा हो स्वाहा स्वाहा। चरित्र बहुत जरूरी है।
जैसे कहा, कोशिश कीजिए, आपने अगर नज़दीकी पंडित जिनको जानते हो उन्हीं से ही कीजिए, उन्हीं से ही बात कीजिए। गुरुजी अगला मैं एक सवाल लेता हूँ।
एक मिनट रुक जाओ।
आराम।